दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं Jay's The News। Maharashtra के सीएम Uddahv thackeray की पार्टी शिवसेना के दो बड़े पॉलिटिशियन की गिरफ्तारी को लेकर एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा कि आप सबको पता है कि महाराष्ट्र में पिछले काफ़ी टाइम से बीजेपी और शिवसेना के बीच में काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा हुआ है और इन्हीं सब चीज़ों के बीच में एक अपडेट आई थी जहां पर बताया गया था कि किरीट सोमैया के ऊपर कुछ लोगों ने हमला किया था। किरीट सोमैया जो हैं उन्होंने आरोप लगाया था कि वो जो है जब बीएमसी गए थे, पुणे बीएमसी गए थे, तो वहाँ पर उनके ऊपर कुछ शिवसेना के कई बड़े नेताओं ने उनके ऊपर अटैक किया था, जिसकी वजह से उनको चोट लगी थी। फिर उस, उन्होंने जो है एक एफआईआर भी दर्ज कराई थी, ले, लेकिन उस पर जो है उस टाइम कार्रवाई नहीं हुई थी, जिसको लेकर काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा हुआ था। और अब जो है फाइनली किरीट सोमैया के द्वारा अपडेट दी गई है, जहां पर बताया गया है कि कल pune police ने एक बड़ी कार्रवाई करते हुए शिवसेना के दो नेताओं को गिरफ्तार कर लिया है। आप सबको बता दूं कि किरीट सोमैया के द्वारा आठ नेताओं का नाम लिया गया था। किरीट सोमैया ने आठ नेताओं के खिलाफ में एफआईआर दर्ज कराई थी और उनके ऊपर कार्रवाई करने की डिमांड की थी, लेकिन अभी तक आठ लोगों के खिलाफ में कार्रवाई नहीं हुई है। अभी दो लोगों के खिलाफ में कार्रवाई हुई है और दो लोगों को जो है गिरफ्तार कर लिया गया है। अभी इन गिरफ्तार किए गए नेताओं से पूछताछ की जाएगी और उसके बाद इनके खिलाफ में भी आगे की कार्रवाई की जाएगी। और साथ में ही जैसा कि आरोप लगाया जा रहा है कि शिवसेना के किसी बड़े पॉलिटिशियन के कहने पर इन दो के दोनों लोगों ने, मतलब कि सारे के सारे लोगों ने किरीट सोमैया के ऊपर हमला बोला था, तो उसको लेकर भी जांच करने की कोशिश की जाएगी कि क्या ये बात सही है या सिर्फ और सिर्फ ये झूठा आरोप लगाया जा रहा है। आपका क्या ओपिनियन है इस पर, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ में अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें।